हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी। दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को पता ही है कि आरआरसी लेवल वन ग्रुप डी के रिजल्ट को लेकर काफ़ी बात आगे बढ़ चुकी थी। कई सारे टीचर भी इस मुद्दे को लेकर आगे आ रहे थे, यहाँ तक कि इस मुद्दे को ट्विटर पर ट्रेंड भी कराया गया, जस्टिस फॉर आरआरसी लेवल वन। उसके बाद दोस्तों आरआरसी ने एक नोटिस जारी किया अपने ऑफिशियल वेबसाइट पर, आप लोग देख पा रहे होंगे। ये नोटिस सत्रह फरवरी दो हज़ार तेईस को साउथ ईस्ट सेंट्रल रेलवे के ऑफिशियल वेबसाइट पर आई है और उसमें डिटेल से आरआरसी ने ये बताई है कि हम लोगों ने किस तरीके से बच्चों को शॉर्ट लिस्ट किया है। आप यहाँ पर देख सकते हैं, लिखा हुआ है उम्मीदवारों का जो परिणाम जारी किया गया है उसमें नियमानुसार हॉरिजॉन्टल आरक्षण दिया गया है। एंड आगे देखिएगा, सीईए उम्मीदवारों को बीस परसेंट हॉरिजॉन्टल आरक्षण दिया गया है, जो वर्टिकल आरक्षण मिलने वाले समुदायों में समुदायवार समायोजित किया गया है। दोस्तों, पूरे चार पन्नों में आरआरसी ने बहुत ही डिटेल से ये क्लैरिफिकेशन दिया है कि किस तरीके से उसने बच्चों को शॉर्ट लिस्टेड किया है एंड किस तरीके से रिजर्वेशन वाले बच्चों को सीटें दी गई हैं। तो दोस्तों, यही हम इस वीडियो में समझने वाले हैं। आप लोग ध्यान से इस वीडियो को देखिएगा, सारा डाउट आप लोगों का क्लियर होने वाला है दोस्तों। अब दोस्तों हम लोग देखते हैं इस लिस्ट को। दोस्तों ये लिस्ट मैं आरआरसी द्वारा दिए गए पंद्रह फरवरी को डीवी लिस्ट के अनुसार तैयार किया हूँ। दोस्तों सबसे पहले मैं बात करता हूँ नोटिस की कि आरआरसी ने नोटिस में क्या बोला है। तो दोस्तों आरआरसी ने नोटिस में ये बोला है कि हम टोटल वैकेंसी, जितना टोटल वैकेंसी है उसका बीस परसेंट सी सी ए वालों को पहले सेलेक्ट करेंगे, फिर उनको कैटेगरी वाइज बांट देंगे। पहले हम लोग ये नहीं देखेंगे कि हम लोग जनरल के बीस परसेंट लेंगे, ओबीसी के बीस परसेंट लेंगे, एससी के बीस परसेंट लेंगे, हम इस तरह से नहीं लेंगे। हम टोटल वैकेंसी का बीस परसेंट सेलेक्ट करेंगे, फिर उसमें से जितने जनरल होंगे जनरल में भेज देंगे, जितने ओबीसी होंगे होंगे ओबीसी में भेज देंगे, उसमें से जितने एससी के होंगे एससी में भेज देंगे। तो इसी वजह से दोस्तों डाटा ऊपर नीचे हो गया है। तो अभी हम यहाँ पर देखते हैं, जैसे जनरल बयालीस सौ सत्तासी पद हैं, ठीक है, उसमें से अब इस इक्कीस सौ तीन में एक सौ अठहत्तर बच्चे जनरल के निकले, तो बाकी बच्चे इस इकतालीस सौ नौ पद पर नॉर्मल लोगों को बैठा दिया गया। तो दोस्तों जनरल वालों को तो यहाँ फ़ायदा हुआ, सिर्फ सवा चार परसेंट, सिर्फ सवा चार परसेंट ही यहाँ पर रिजर्व सीट गया इनका जनरल वालों को। जनरल वालों को, को तो यहाँ पे फ़ायदा हो गया। अब दोस्तों ओबीसी का देखिएगा, ओबीसी के पद हैं अट्ठाईस सौ। अब दोस्तों इसमें बारह सौ इक्यासी लोग, इस इक्कीस सौ तीन में बारह सौ इक्यासी लोग ओबीसी के निकल गए। तो इसमें आरआरसी की क्या गलती है? आरआरसी ये कह रहा है कि इसमें हम क्या करें, इक्कीस सौ तीन हम लोग सेलेक्ट किए, उसमें से बारह सौ इक्यासी लोग ओबीसी के ही निकल गए, तो हम ओबीसी के पद बैठाना पड़ गया, मजबूरी है। तो बाकी बच्चे पंद्रह सौ उन्नीस पद पे नॉर्मल लोगों को बैठा गया। ओबीसी वालों के साथ ये गड़बड़ हो गया थोड़ा। इसी तरीके से आगे देखेंगे दोस्तों, एससी के पंद्रह सौ बयासी सीट थे, इक्कीस सौ तीन में से तीन सौ तीस बच्चे एससी के निकल गए, तो एससी पे बैठा दिया। अब बाकी नॉर्मल पद पर एससी वालों को नॉर्मल बच्चे बैठ गए, ठीक है। इसी तरीके से आगे आगे देखिए, एसटी के सात सौ तिरानवे पद हैं, इक्कीस सौ तीन में से रिजर्व सीट में से पैंसठ लोग एस टी के निकले, तो बाकी नॉर्मल सीट पर नॉर्मल लोगों को बैठा दिया गया।
हाँ, इसीलिए सब डाटा ऊपर नीचे हो गया। किसी का सवा चार परसेंट, आप जनरल का देखिए सिर्फ सवा चार परसेंट बच्चे इनका रिजर्व में है। ओबीसी का पैंतालीस परसेंट सीट पर सिर्फ यही लोग बैठ गए रिजर्व वाले। एससी में देखेंगे तो बीस परसेंट लोग बैठे हैं रिजर्व करके। हम्म, तो दोस्तों इस तरीके से ये डाटा इधर उधर हो गया। ईडब्ल्यूएस का देखेंगे तो एक हज़ार बावन पद थे, अब इक्कीस सौ तीन रिजर्व पद में से उनतीस लोग सिर्फ ईडब्ल्यूएस वाले मिले, तो बाकी बच्चे नॉर्मल पद पे नॉर्मल लोगों को बैठा दिया गया। ठीक है दोस्तों, तो इस तरीके से दोस्तों किया गया है, कैटेगरी वाइज नहीं किया गया। टोटल वैकेंसी का बीस परसेंट लिया गया, उसके बाद से कैटेगरी वाइज उनको बांट दिया गया कि जो ओबीसी का है ओबीसी में जाओ, जो एससी का है एससी में जाओ, जो जनरल का है वो जनरल में जाओ। तो इस तरीके से ऊपर नीचे हो गया। अब सबसे फ़ायदा तो यहाँ पर दोस्तों ईडब्ल्यूएस वालों का भी हुआ है, सिर्फ दो पॉइंट पचहत्तर परसेंट इनका रिजर्व है, बाकी सब नॉर्मल बच्चे बैठे हैं। यूआर वालों का भी फ़ायदा है, साढ़े चार सवा चार परसेंट सिर्फ रिजर्व है, बाकी सारे पद नॉर्मल हैं। घाटा यहाँ पे ओ बी सी वालों का ही हो गया कि पैंतालीस परसेंट बच्चे रिजर्व हो गए। अब इसमें गलती दोस्तों आरआरसी के नहीं है, ओबीसी वाले निकल ही गए, तो क्या किया जाए अब। अब दोस्तों आगे देखिएगा, टोटल दस हज़ार पाँच सौ चौदह का बीस परसेंट होता है इक्कीस सौ तीन, लेकिन यहाँ पर देखिएगा अट्ठारह सौ तिरासी लोग ही सेलेक्ट हुए हैं रिजर्व सीट में, यानी C C A and E S M के दो सौ बीस बच्चे मिले ही नहीं। यानी टोटल, टोटल बीस परसेंट सेलेक्ट करना था, लेकिन टोटल बीस परसेंट हुए भी नहीं, केवल सत्रह पॉइंट नब्बे परसेंट ही बच्चे रिजर्व सीट पर बैठे हैं, बाकी पर सब नॉर्मल वाले बैठे हैं। अब दोस्तों नॉर्मल पद को देखते हैं तो आप यहाँ पर देखिएगा अठहत्तर सौ चौवालीस पद यहाँ पर हैं एंड दो सौ साठ पद यहाँ पर हैं नॉर्मल। इस तरीके से टोटल पद हो जाते हैं अठहत्तर सौ चौवालीस प्लस दो सौ साठ, इक्यासी सौ चार वैकेंसी। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों यहाँ पर देखिएगा इक्यासी सौ चार पद पर छियासी सौ इकतीस लोग नॉर्मल बैठे हुए हैं, यानी एक्स्ट्रा बैठे हुए हैं ना। पाँच सौ सत्ताईस एक्स्ट्रा कैंडिडेट बैठे हैं नॉर्मल सीट पे, क्योंकि रिजर्व वाले बच्चे उतने मिले ही नहीं, बीस परसेंट टोटल मिले ही नहीं। एंड वही बीस परसेंट दोस्तों ये दो सौ बीस बच्चे इसमें डाल दिया गया, एंड थोड़ा और भी एक्स्ट्रा पीडब्ल्यूडी की तरफ से आ गए, जो भी खाली बचे उन सबको नॉर्मल वालों को दे दिया गया। तो दोस्तों आरआरसी ने जो भी एक्सप्लेन किया है अपने नोटिस में, उसके हिसाब से आरआरसी ने बिल्कुल सही रिजल्ट दिया है, कोई सीट खाली नहीं की है, सभी को भर दिया है, जितने रिजर्व मिले रिजर्व को दिया और बाकी पर नॉर्मल बच्चों को डाल दिया है दोस्तों। तो आरआरसी ने अपने नोटिस के थ्रू तो सब कुछ क्लियर कर दिया है दोस्तों। तो दोस्तों मैं आशा करता हूं कि आप लोगों को सारा डाटा ये समझ में आ गया होगा, आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि आरआरसी ने किस तरीके से सारे बच्चों को सेलेक्ट किया है दोस्तों। तो चलिए guys, thank you so much आप सभी का।